गुड मॉर्निंग क्लास 12 हम लोग डायरी के पन्ने पाठ को पढ़ रहे हैं और पिछली का अक्षा में हम लोगों ने पढ़ा कि किस तरीके से एन क्या बोल रहे हैं कि हमें अपना अस्थान छोड़के अज्यातवास को जाना होगा तो चलिए पाठ को आगे बढ़ाते हैं प्रिष्ट संख्या 54 के तीसरे पेरेगराफ से पढ़ना प्रारम करते हैं अज्यातवास हम कहां जाकर छुपेंगे ये प्रश्ण उनके मन में आ रहा है शहर में, किसी गाओं में, किसी घर में, किसी परचती पर कब, कहां, कैसे ये ऐसे सवाल थे जो मैं पूछ नहीं सकती थी लेकिन फिर भी ये सवाल मेरे दिमाग में कुल बुला रहे थे कि मेरे मन में ये सवाल बार-बार आ रहा था कि हम कहां जाकर छुपेंगे, कौन सा वस्थान होगा मारगोट और मैंने अपनी बहुत चीजें एक थैली में भरना शुरू किया क्योंकि उन्हें अपना वस्थान छोड़ना होगा, जाकर कहीं छिपना होगा तो बहुत सारे समान जो जरूरी हैं, रोजमर्रा के हैं, वो उन्होंने थैली में भरना शुरू किया मैंने सबसे पहले अपने थैले में एक डायरीट हों सी उसके बाद मैंने करलर, रुमाल, स्कूली किताबें, एक कंगी और कुछ पुरारी चिठियां थैले में डाली ही ज्यादा आतंग के डर गई थी, कि क्या होगा, कैसे, कहां जाकर छुपेंगे, सारी चीजें उन्हें बहुत ही भीतर तक डरा चुकी थी, वो आतंग से ग्रसित हो चुकी थी, तो क्या कर रही है उन्हें खुझ भी, समझ में नहीं आ रहता है, गैर जरूरी चीजें भी भर ले रही थी, फिर भी मुझे अफसोस नहीं, इस स्मृतियां मेरे लिए पोशाकों की तुलना में ज्यादा मायने रखती हैं, सही बात है, तब हमने मिस्टर क्ली मेन को फोन किया, और क्या वे शाम को हमारे घर आपाएंगे, या जाना, मिस्टर वानदान चले गए, ता ड्रेसों, जैकेटों, अंडर वियरों, तथा स्टॉकिंग से भरा एक थैला लेकर गई, इसके बाद हमारे फ्लेट में सन्नाटा चागिया, जब हो मियब चली गई, हमारे घर में, हमारे फ्लेट में सन्नाटा चागिया, हम मैंसे किसी की भी खाना खाने की इक्षा ही नहीं हुई देखिए कि जो हम लोग बहुत डरे हुए हों या बहुत एक्साइटेड हों तो हमारी भूख मर जाती है तो हिच्छा ही नहीं हुई मौसम अभी भी गरम था और सारी चीजे जैसे हमारे लिए अजनभी होती जा रही थी हमने अपना उपर वाला एक बड़ा कमरा तीसे एक बरस के लिए विधुर मिस्टर गोल्ड सिम्ट को किराय पर दे रखा था तै था कि उसे उस शाम कोई काम दंदा नहीं था इसके बावजूद हमारे कई इशारों के बावजूद वो रात दस बजे तक वहीं मंड़ाता रहा मियेप और जॉन गियेज रात ग्यारा बजे आये मियेप 1933 से पापा की कमपनी में काम कर रही थी और इसलिए पापा के करीबी दोस्तों में थी उसके पती जॉन भी पापा के अच्छे दोस्त थे एक बार फिर जूते, स्टॉकिंग्स, अंडर्वियर और किताबे मियेप के गहरे बैग में और जॉन के जेबों में गायव हो रही थी यानि वो अपना समान भर रही थी every 11.30 बचे से वे खुद भी बीदा लेकर चले गए मैं बुरी तरह से ठक गई थी इतना सारा काम करने इतनी तयारी चारण में बहुत ठक गई थी फिर भी एक बात में अच्छी तरह जानती थी कि यह रात मेरे अपने बिष्टर पर मेरी आखी रात है इसके बाद पता नहीं कहां जाना है, कहां रहना है, कैसी जिन्दगी होगी, ठीक से सोने को स्थान भी मिले अग नहीं, यह सब इस पर प्रश्ण चिनने था, बट उन्हें इतना पता था कि यह रात जो आज की है, यह मेरे बिस्तर पर आज आखरी रात है। मैं जैसे घोडे बेच कर सोई, बहुत अधिक ठक जाने पर हमें नींद भी गहरी आती है, तो यह भी क्या हुई, एक दम गहरी नींद में सोई, घोडे बेच कर, मेरी नींद अगली सुबह साढ़े पांच बजे मार गोट के जगाने पर ही खुली, किस्मत से यह सुबह रवि दिवार की तरह गरम नहीं था, यानि आज उतनी गरमी नहीं थी, दिन भर गरम बरसात की फुहारे पढ़ती रही, हम चारों और अपने बदन पर इतने ज़्यादा कपड़े ले लिये थे, मानो हम रात फ्रीज में गुजारने जा रहे हैं, यानि हम लोगों ने इतने ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े ले जाना चाहते थे, पता नहीं कैसी इस्तिती में रहना हो, रोज हम लोगों कपड़े धो भी सके कि ना सके, तो बहुत ज़्यादा कपड़े, अब बैक में तो इतना नहीं आएगा, तो पहन ही लिया, तो पहन लिया, हम जिस इस्तिती में थे उसमें कोई यहूदी व्यक्ति कपड़ों से भरा सूटकेस ले जाने के बारे में सोच भी नहीं सकता था मैंने दो बनियाने, तीन पैंटे, एक ड्रेस और उसके उपर एक सकर्ट, एक जैकेट, एक बरसाती, दो जोड़ी, स्टॉकिंग्स, भारी जूते, एक कैप, एक सकार्प और इन सब के अलावा और भी बहुत कुछ पहन ओड़ लिया घर से निकलने से पहले ही मेरी, मेरा दम घुटने लगा था, लेकिन किसी को भी परवा नहीं थी, कि मुझसे पूछे एन, कैसा लग रहा है तो मैं, इतने सारे कपड़े, सब कुछ पहन लिया, तो लग रहा है जिसमेरा दम घुट रहा है, लेकिन कोई और उपाय भी नहीं